Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान पेट का ज़्यादा बड़ा होना या फिर छोटा होना, इसके पीछे के क्या कारण होता है? क्योंकि कभी-कभी आपने देखा होगा कुछ का जो पेट होता है काफ़ी बड़ा दिखाई देता है और कुछ महिलाओं का पेट बहुत छोटा दिखाई देता है। क्या छोटा पेट होना बच्चे के लिए एक खतरा होता है, या फिर मैं कहूँ कि बच्चे की ग्रोथ को दिखाता है, या फिर बड़ा पेट दिखाता है कि बच्चे का वेट ठीक है? तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ छः ऐसे कारण जिनकी वजह से आप जान सकते हैं कि आपका छोटा पेट या बड़ा पेट किन चीज़ों की वजह से होता है। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए, प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी हर महिला के लिए अलग-अलग होती है। किसी को कुछ लक्षण होते हैं, किसी को कुछ लक्षण होते हैं और किसी को तो कोई सिम्टम होते ही नहीं हैं। ऐसे में ही पेट बड़ा और छोटा होना भी अलग-अलग कारणों पर डिपेंड करता है। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं का पेट ज़रूरत से ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है। इसके पीछे के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन पेट के ज़्यादा बड़े होने और गर्भ में पल रहे बच्चे के साइज़ का कोई भी संबंध नहीं होता है। पहली प्रेगनेंसी के मुकाबले दूसरी प्रेगनेंसी के दौरान पेट ज़्यादा बड़ा होता है। दरअसल पहली बार प्रेग्नेंट होने पर पेट की स्किन और मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है। इस कारण भी दूसरी बार जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो पेट का आकार थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाता है। और भी कई कारण हैं जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहला है माँ की लंबाई। देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान पेट बढ़ने का गहरा संबंध हाइट से होता है। जिन लेडीज़ की हाइट लंबी होती है उनका पेट ज़्यादा बाहर की तरफ निकलने की बजाय ऊपर की तरफ ज़्यादा निकलता है। दरअसल लंबाई ज़्यादा होने के कारण गर्भ में पल रहे बच्चे को माँ के पेट में ज़्यादा जगह मिलती है, जिससे कि पेट आगे की तरफ बढ़ने की बजाय थोड़ा सा ऊपर की तरफ भी बढ़ता है, इसलिए पेट कम बड़ा दिखाई देता है। और जिन महिलाओं की लंबाई कम होती है उनका पेट बाहर की तरफ ज़्यादा निकलता है एज़ कंपेयर टू ऊपर। तो इससे आप समझ सकते हैं कि पेट जो निकलना हाइट पर भी डिपेंड करता है। दूसरा होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान पेट के ज़्यादा बढ़ने का मुख्य कारण गर्भ में पल रहे बच्चे की पोजीशन पर भी निर्भर करता है। गर्भ में बच्चा अपनी जगह बदलता रहता है, लेकिन प्रेगनेंसी के आखिरी तीन महीने में ऐसा ज़्यादा होता है। इस कारण भी कुछ गर्भवती महिलाओं के पेट का आकार ज़्यादा बढ़ने लगता है।
देखिए, एक्सपर्ट की माने अगर जो आपका एक्सपर्ट्स लोग कहते हैं इसके रिगार्डिंग, वो है कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में एमनियोटिक फ्लूइड के स्तर के बढ़ने के कारण भी कुछ महिलाओं का पेट ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा हो जाता है। देखिए, दरअसल क्या होता है कि गर्भ में जिस थैली में बच्चा रहता है उसमें एमनियोटिक फ्लूइड होता है। एमनियोटिक फ्लूइड में ही आपका बच्चा नौ महीने तक रहता है। तो कभी-कभी तो एक सीमित मात्रा होती है एमनियोटिक फ्लूइड की और कभी-कभी एक सीमित मात्रा से ज़्यादा एमनियोटिक फ्लूइड माँ के गर्भ में मौजूद होता है। तो अगर एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा है, जिसके कारण भी आपका जो पेट है थोड़ा सा ज़्यादा मोटा दिख सकता है। गर्भवती महिला के शरीर में इसका स्तर जो होता है वो एक लीटर से ज़्यादा होने पर महिलाओं का पेट ज़्यादा बड़ा हो जाता है। और प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं के बैठने, लेटने और चलने के तरीके से उनकी मांसपेशियों पर काफ़ी असर पड़ता है। इसलिए गलत तरीके से बैठने और चलने के कारण भी कुछ महिलाओं का पेट ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा हो जाता है। देखिए, गर्भ में पल रहे बच्चे के ज़्यादा हेल्दी, बस एक कारण ये होता है कि अगर आपका बच्चा ज़्यादा ही मोटा है तब आपका पेट बड़ा होता है, लेकिन हमेशा पेट बड़े होने का कारण ये नहीं होता है कि आपका बच्चा मोटा है। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं के पेट बढ़ने के पीछे कुछ मेडिकल कंडीशंस भी हो सकती हैं। गेस्टेशनल डायबिटीज़ की वजह से भी अक्सर आपका पेट ज़्यादा बड़ा हो जाता है। बेहतर होगा कि आप समय-समय पर डॉक्टर से कंसल्ट कराती रहें। कई बार घर में अगर एक से ज़्यादा बच्चे हैं, ऑब्वियस है कि अगर ट्विन्स हैं, ट्रिपलेट्स हैं, तो फिर आपका जो पेट है वो थोड़ा सा बड़ा ही होगा, क्योंकि जहां आपका बच्चा एक होता है और जहां आपका बच्चा दो होता है तो वो ज़्यादा जगह लेंगे, जिसके कारण भी आपका पेट थोड़ा सा बड़ा होगा। तो ये छह वजह होती हैं जिसकी वजह से गर्भवती महिलाओं का जो पेट का आकार है बड़ा और छोटा होता है। तो उम्मीद करती हूँ अब आपके मन में इससे रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। पेट बड़ा होने का सीधा मतलब बच्चे के वजन पर नहीं जाता है। बच्चे के वजन केवल एक वजह है, इसके पीछे और भी वजह है जो मैंने आपको बताई है। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।